मैं आरुनांग्शु बोल रहा हूँ मैं यहां आपके सामने कवी नागार्जुन पर आधारित एक आडियो बुक पेश करने जा रहा हूँ यह आडियो बुक कवी नागार्जुन की जीवन की कथा के साथ साथ उनकी कुछ कविताओं का संकलन है मुझे उम्मीद है कि यह आडियो बुक आपके और कवी नागार्जुन के बीच एक साहद संमन्द बनाने में कामियाब होगी यह मेरा एक विक्तिगत प्रयास है जिसमें कोई बानिज्जिक आदान प्रदान नहीं है तो आएए सुनते हैं बावा नागार्जुन की कथा सन 1911 भारतिय इतिहास के पन्ने पर एक अहम समय जब अंग्रेजुने अपनी सत्ता का केंद्र कलकत्ता से उठाकर दिल्ली में स्थापित कर दिया था जब स्वदेशी भावनाओं की जाला मुखी से जिंगारी छलक रही थी ताल गाल पर तस दस चुंबन तेह देह कुतो वालिंगन आदी स्रिष्ट का चंचल शिशु मैं इत्री भुवन कमैं परंपितामा विक्त विक्त का निर्माताम है रिचा रिचा का उद्गाताम है कहा नहीं हूँ कौन नहीं हूँ अजी एहीं हूँ अजी वही हूँ जहां चाहिए वहां मिलुंगा Stop it कर लो, नहीं है, मैं पिराठ हूँ, मैं पिराठ हूँ, मैं पामनो एक एक को गोली मारो, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, भई, मुझ खोवी तुम गोली मारो बारुदी छर्रे से मेरी सद्कति हो, मैं भी यहाँ शहीद बनूंगा, मैं ना अभी मरने वाला हूँ, मर-मर कर जीने वाला हूँ प्रूप्ट प्रूप्ट प्रूप्ट